गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे टाइम देखना और क्लॉक बनाना। क्लॉक बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक बैंगल लेनी है और उसको अपनी नोटबुक पे रख के अंदर की तरफ से हमें गोल गोल घुमा देनी है, जिससे कि हमारा सर्कल बन जाएगा क्लॉक के लिए। ऐसे ही दूसरा सर्कल सर्कल बना लेना है हमें, अंदर की तरफ से हमें गोल घुमा देना है, सर्कल बन जाएगा। अब हम हमें इसमें क्लॉक बनानी है। क्लॉक बनाने का सिंपल मेथड है, देखिए कैसे बनाना है। हमें सबसे पहले फोर नंबर्स राइट करने होते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ ऊपर बिल्कुल सेंटर में ट्वेल्व राइट करना होता है। फिर इसके बिल्कुल सामने नीचे सिक्स राइट करेंगे। फिर राइट हैंड साइड बिल्कुल यहाँ सेंटर में थ्री राइट करेंगे। फिर इसके सामने बिल्कुल यहाँ सेंटर में नाइन राइट करेंगे। ये हमारे फोर नंबर हो गए। आप इस तरीके से क्लॉक बनाएँगे तो आपकी क्लॉक रॉन्ग नहीं होगी। तो अब हमारे बीच वाले नंबर्स रह गए। तो बीच वाले नंबर्स हम कैसे राइट करेंगे? हम जो नंबर राइट करेंगे उनमें गैप बराबर बराबर होना चाहिए। तो हम यहाँ पे वन राइट करेंगे, वन, इसके बाद यहाँ पे टू राइट करेंगे, थ्री हमारा राइट है, इसके बाद फोर राइट करेंगे। सबके बीच में हमारे टू टू नंबर्स रह गए हैं। सिक्स राइट है, सेवन राइट करेंगे, यहाँ पे एट राइट करेंगे, नाइन राइट है, यहाँ पे टेन राइट करेंगे और यहाँ पे इलेवन राइट करेंगे। ये देखिए हमारी क्लॉक बन गई। अब बीच सेंटर में हम डॉट लगा देंगे। क्लॉक में टू हैंड्स होते हैं, एक स्मॉल हैंड और एक बिग हैंड। तो मान लो स्मॉल हैंड मैंने थ्री की तरफ कर दिया, स्मॉल हैंड को स्मॉल ही बनाना है इस तरीके से एरो की तरह। और जो बिग हैंड है वो मैंने ट्वेल्व की तरफ कर दिया। बिग हैंड ट्वेल्व की तरफ ही बनाना है हमें, बिग हैंड ट्वेल्व की तरफ बना दिया। अब ये हमें हमें टाइम राइट करना भी आना चाहिए। तो हम कैसे टाइम राइट करेंगे? हमारे क्लॉक में क्या टाइम हुआ है? थ्री बज रहे हैं, थ्री टाइम हो रहा है हमारे क्लॉक में। क्योंकि जब छोटी सुई मीन्स छोट जो स्मॉल हैंड है वो ए वन से लेके ट्वेल्व नंबर तक किसी पे भी हो, और जो बिग हैंड है वो ट्वेल्व पे हो, तो जिस नंबर पे छोटी सुई होती है उतने ही बज रहे होते हैं। तो कितने बज रहे हैं? थ्री। तो हम यहाँ पे थ्री कैसे राइट करेंगे? थ्री, दो डॉट और दो जीरो। इस तरीके से हम टाइम राइट करेंगे। नेक्स्ट क्लॉक में देखिए ऐसे ही करेंगे, ऊपर ट्वेल्व, आपको इसी मेथड से क्लॉक बनानी है। नीचे सिक्स, Right hand side three, left hand side nine. अब इनके बीच में टू टू नंबर रह गए, वो राइट करेंगे। वन, टू, थ्री राइट है, फोर, फाइव, सिक्स राइट है, सेवन, एट, नाइन राइट है, टेन और इलेवन। ये देखिए हमारी क्लॉक बन गई। बीच सेंटर में हम डॉट लगा देंगे। अब हम स्मॉल हैंड बनाएँगे। मान लो स्मॉल हैंड मैंने सिक्स की तरफ़ बना दी और जो बिग हैंड है वो हमें ट्वेल्व की तरफ़ ही बनानी है। ये ट्वेल्व की तरफ़ बना दी। ये ध्यान रखना है, स्मॉल हैंड को स्मॉल बनाना है और बिग हैंड को बिग बनाना है। अब टाइम क्या हो रहा है इसमें? सिक्स बज रहे हैं। तो हम कैसे राइट करेंगे सिक्स? सिक्स, दो डॉट और दो ज़ीरो। Thank you.